हेलो दोस्तों, Rail Karwaan चैनल में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। जब भी हम भारतीय रेलवे से लंबी दूरी का सफ़र तय करते हैं तब अक्सर हमने ट्रेन नंबर के साथ अप और डाउन जरूर लिखा हुआ देखा होगा। तो आज की वीडियो में हम यही जानने वाले हैं कि ट्रेन पर लिखे अप और डाउन का मतलब क्या होता है और इसे क्यों लिखा जाता है। तो आज की पूरी वीडियो इसी के ऊपर होने वाली है, तो इस वीडियो को आप लोग शुरू से लेकर अंत तक देखते रहिए। तो चलिए आज का Rail Karwaan शुरू करते हैं। मार्च दो हज़ार तीन तक रेलवे केवल नौ जोन में ही बटा हुआ था। एक अप्रैल दो हज़ार तीन को सात नए जोन बनाए गए। प्रत्येक रेलवे जोन का एक मुख्यालय होता है, जैसे मध्य रेलवे का मुख्यालय मुंबई छत्रपति शिवाजी महाराज टर्मिनस है। ट्रेनों को अक्सर अप या डाउन के रूप में जाना जाता है। अब हम इसका मतलब जान लेते हैं। डाउन का मतलब है कि जो ट्रेन अपने मुख्यालय को छोड़कर दूर जाएगी वो डाउन ट्रेन कहलाएगी। अप का मतलब है कि जो ट्रेन अपने मुख्यालय की ओर जाती है वह अप ट्रेन कहलाएगी। अब हम इसे एक एग्जाम्पल की मदद से जानने की कोशिश करेंगे। Train number one two nine zero three down Golden Temple Mail Mumbai Central से अमृतसर तक चलती है और वहीं दूसरी ओर train number one two nine zero four up Amritsar से मुंबई सेंट्रल तक चलती है। अब जो ट्रेन अपने मुख्यालय को छोड़कर अमृतसर की ओर जाएगी वो डाउन ट्रेन कहलाएगी, जैसे one two nine zero three down Golden Temple Mail. इसी तरह से जब यही गोल्डन टेम्पल मेल अमृतसर से मुंबई सेंट्रल अपने मुख्यालय की ओर जाती है तो वह अप ट्रेन कहलाएगी और इसका number one two nine zero four है। आमतौर पर अप और डाउन ट्रेनों की संख्या केवल एक नंबर से ही अलग होती है। शताब्दियों के अनुसार विषम संख्या डाउन रन के लिए और अप रन के लिए सम संख्या को इंगित करती है। हावड़ा में कालका मेल को भ्रम से बचने के लिए एक अप या दो डाउन और हावड़ा बॉम्बे मेल को दो अप या एक डाउन के रूप में गिना गया था। अगर विदेशी रेलवे की बात करें तो यूके में यह नियम था कि लंदन जाने वाली सभी ट्रेनें अप थीं और इससे दूर जाने वाली सभी ट्रेनें डाउन थी। अब पुराने ज़माने की बात करें तो भारत में ग्रेट इंडियन पेनिनसुला रेलवे ने बॉम्बे के संबंध में इस नियम को अपनाया और मद्रास रेलवे ने इसे मद्रास के लिए अपनाया। दिलचस्प बात यह है कि ईस्ट indian railway ने अपने बेस कलकत्ता की ट्रेनों को डाउन ट्रेनों के नाम देने का फैसला किया।
शायद ग्रेट इंडियन पेनिनसुला रेलवे से कलकत्ता पहुंचने की उम्मीद थी। इस नियम को बंगाल नागपुर रेलवे ने भी अपनाया था और उत्तर पश्चिमी रेलवे पर अब पश्चिम की ओर था, ताकि दिल्ली से अमृतसर जाने वाली ट्रेनें अप हों। हालांकि गाड़ियों के बीच भ्रम की स्थिति से बचने के लिए और विभिन्न कंपनियों या क्षेत्रों से संबंधित कुछ बदलाव किए गए थे। हम आशा करते हैं कि अब आप लोग समझ गए होंगे कि भारतीय रेलवे में ट्रेन पर लिखे अप और डाउन का मतलब क्या होता है। तो हमें उम्मीद है कि आज की वीडियो में दी गई जानकारी आपको पसंद आई होगी और इसी तरीके की भारतीय रेलवे से जुड़ी बेहतरीन वीडियोस देखते रहने के लिए आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर क्लिक कर दीजिए, जिससे हमारे सभी लेटेस्ट वीडियोस के नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचेगी। और इस वीडियो को लाइक और शेयर करके आप हमारा मनोबल भी बढ़ा सकते हैं। और आज की वीडियो को देखने के लिए आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। तो फिर मिलेंगे इसी तरह की किसी बेहतरीन वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।